मालेगाउ शहर के अरफबारों में शहर भर में डैलर लगे हुए है 165 करोल रुपे के फ्लावर ब्रीज सर्विस रोड अंडरग्राउंड गैलर का क्या है सच अब तक में निकाली है उसकी खोच आईए आपको दिखाते हैं 165 करोल का क्या है सच आप देख रहे हैं अब तक नियूस चेनल आए नाजरीन मैं जाबिर शाओ और आप देख रहे हैं अब तक नियूस आए हम आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं अब तक नियूस पर बोल किलब आजाद है तेरे शो में हम आपका स्वागत कर रहे हैं ताजरीन हम आपको दिखा रहे हैं 165 करोड रुपे के M.I.M. के आंदार मुफ्ती मुम्मद इसमाईल कास्मी के शहर भर में कई होडिंग्स लगे हुए हैं कई बोर्ड लगे हैं बैनर्स लगे हुए हैं जिस पर काम्याब नुमाइन दगी की बात लिखी गई है आज हम लोगों ने मालगाओं शहर के कहीं अखबारों में पढ़ने को मिला देखने को मिला शहर की आवाम में चर्चाए हैं 165 करोड रुपे के फिलावर बिरीज की लेकिन क्या है Flower Vries का सच क्या है 125 leaning कलोड रुपे के तीन फ्लावर, सर्विश रोड, underground garden तो हम आपको पुँछाना चाहते है वो सच तक जो आप देखना चाहते है वो सच जो आप सुनना चाहते है वो सच जो आप जानना चाहते है तो आप तक नियोज हमेशा ही सच को जागर करने में, सच को दिखाने में महनत करता है और आज फिर दिन भर की महनत लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं आपको दिखाना चाहते हैं 165 करोर रुपे का क्या है वो सच तो सुनिए महाराश केंद्र के रास्ते विकास मंतरी नेतिन गडगरी से कि क्या कहा उन्होंने रास्तों का काम किसने मंजूर किया रास्तों के काम की नीदी किसको मिली उसके डॉकमेंट्स किसने चलाए उसके पेपर किसने चलाया किसने उस पेपर को माराश्ट्रा केस से लेकर दिल्ली तक पहुचाने की जद्धुजद और महनत की है कौन है वो सक्स नितिन गडगरी की जबानी अब तक नियोस पर आपको सुनाते हैं नितिन गडगरी से सुनिए बामरे सहबननी या ठिकानी जे सांगीतला तैचा मदे सताना बाइपास सांगीतला माले गावता बाइपास मागितलेला है दोनी पन में मंजूर करतो है और आतला रस्ता वन टाइम डेवलोप्मेंट मदे तुभी प्रपोसल दिन्द्या तेह करूंदे लाइट वगरे लाउन फुटपाथ वगरे चंगली करूंदे पन नंतर माजा करने आईजा ना है कि तिकने ड्रांस्पर करूंदे कुसुम भाते डोंडाई चा याचा मदे स्टेंग्डेंग करता है याची में ट्राफिक कोना चेक कराल सांगीतला है तो दर्शको आपने नेतिन गडगरी का वह बासन तो सुनी लिया होंगा जिसमार वो धूलिया मदार संग के खासदार डॉक्टर सुवास भामरे जी का नाम ले रहे है कि भामरे जी आपने ये काम महराश्ट्रा के मालेगाव और बाकिश शहरों के लिए हमसे जो डीमान की थी हमने आपकी वो सारी डीमान को मनजूर कर ली है और आपकी जितनी भी डीमान हम तक अभी तक नहीं पहुची है अगर वो भी हम तक आ जाएंगी तो वो सारे काम की मनजूरी भी समझ लीजे हो गई ये कहा है नितिन गडगरी जी ने अब आपको दिखाना है और समझाने का मतलब ये है कि 165 करोडर रपे के काम की जो बैनर शहर भर में लगे हुए है शहर भर में जिसकी अखबारों में हेडलाइस बनी हुई है वो कामकाच किस पार्टीज ने किये है किस खासदार ने किये है और कौन से केंद्र के राश्ते विकास मंतरी ने उसको मनजूरी दिये हम आपको दिखा रहे हैं कि जब ये काम की मनजूरी हुई थी तो इसके होडिंग्स शहर भर में लगाए गए थे तो आई आपको दिखाते हैं वो होडिंग्स जो शहर बर में लगी हुई थी ये वो होडिंग्स हैं जो शहर बर में लगाई गई थी जिसके उपर डॉक्टर सुबास भामरे, नितिन गडगरी और देश के पुर्वो परधान मंतरी जी का फोटो लगा हुआ है साथे साथ माले गाई शहर के बीजीपी अद्धिक सुनीलाबा गायकवाड वो मदन बापू गायकवाड का फोटो लगा हुआ है अब इसमें 165 करोड नहीं है भलके ये काम के मनजूरी टोटल 400 करोड रुपे से मनजूर हुई है लेकिन उसके पहले आपको हम वो सच सुनाना चाहते हैं माले गाउ शहर में जब चर्चाय होने लगी तो हमारी जिम्मेदारिया बढ़ गई कि सच क्या है अवाम तक आना चाहिए तो माले गाउ शहर के किसी एक पत्रकार ने दिल्ली में डॉक्टर सुवास जी भामरे से फोन पर बाच्चित की जिसको एडियो किलिप हम तक पहुची है वो एडियो किलिप भी हम आपको सुनाते है कि डॉक्टर सुवास भामरे जो बीजीपी के खासदार है क्या कहा है दिल्ली से आप पहले वो वेडियो सुन लीजिए उसके बाद हम आगे चर्चा करेंगे सर्जी नमस्ते कौन मुल रहा है माले गाउ शहर में अलग अलग जगा पर होर्डिंग बोर्ट्स लगे हुए है के सर्वीश रोड अंडरग्राउंड और तीन फ्लाइवर 165 क्रोण के यहां के जो विद्यमा नामदार है वो उनके ऐसा बोलना है कि उनकी कोशिशें से यहां पर हुआ है उनका क्या संब्ध हो चैन्रका है सर्जी मेरे को जानने यह था कि आप भारती जंता पार्टी से जुड़े है आप दो मरतब आप मेंबर आप पार्लिमेंट बने तो इसमें आपका कहां तक हैस्सा है आप नहीं किया था गड़करी साब जब आयत है ना हम लगातार है मांग कर रहे है यह जो चारीजगाउट सोफुली है वहां पे थ्राइवोर और यह सब कीजों के लिए और गड़करी साब ने मेरे यहां आट मैने पहले कारे कम आया था वहां पे टिक्लेर किया था यह मंजूर किया गया है बामरे साब के कहने पे मैं सब डिटेश देता हूं आपको मुझे आभी मालूम पढ़ा है मैं दिल्ली में हूँ अब मैरा डिटेल प्रेस्नोट देता हूं यहां पर तो खोलो कि उनको बोलो स्टेट की जो फंड रहते ना पहले हो अच्छी तरह से लाओ पिर दिल्ली की बात करो अच्छा हम ने किया है हम आपको डिटेल में लेते हैं थैंकियो सेर थैंकियो अब आपने वह एडियो किलिप तो सुन लिए जिसमें डॉक्टर सुबास भामरेजी ने क्या कहा अब सवाल यह पैदा होता है कि वैसे भी माले गाउव शहर में काम कोई और करता है बैनर कोई और लगा जाता है जैसे कि एक कहावत है कि घोडे को नहीं मिल रही है गास और घदे खा रहे है चमन परास तो आईए आपको दिखाते हैं वो सच कि माले गाउव शहर से राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के अद्धिक्स आसिफ शेक रशीत दिल्ली के लिए रवाना होते हैं व इसने पेपर वर्क किया तो हमने जो आपको वैडियो सुनाया जो आईडियो सुनाया वैडियो का सच हम आपको दिखाते हैं यह वैडियो कपका है आठ महीना पहले धूलिया के खासदार डॉक्टर सुवाज जी भामरे के घर एक कारेकरम में आये नितिन गडगरी ने यह वहाँ पर उन्दर रिकॉर्ड उनके कामों को मंजूरी दी थी जिसका वेडियो हमने आपको पहले ही सुना दिया उसके बाद आज की तारीक में दिल्ली से डायरेक इन डायरेक फोन पर बाचित भी जिसका आइडियो हमने आपको सुना दिया अब फैसला आपको करना है कि ये काम शहर के M.I.M. के M.A.L. मुप्ति मुम्मद इस्माइल कास्मी ने किया है ये राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी के सद्र आसिफ शेक रशीद ने किया है आपको फैसला करना है हमारा उपिनियन तो यही बनता है कि ये काम ना M.I.M. ने किया है नराष्टवादी के आसिफ शेक ने किया है क्योंकि जो पुरावे हमारे हाथ लगे है जो कागजात हमारे हाथ लगे है जो एंक्वाइरी अब तक नीउस चनल ने की है इस पर वाज़े तोर से साफ तोर से ये साबित होता है कि ये काम डॉक्टर सुवास भामरे दिखाते है कि ये कितने करोड रुपे का काम था कितने की मंजूरी थी और कौन-कौन से काम थे इसकी डिटेल तो इसकी डिटेल हमारे पास यू है मालेगाओ शेहर की मसूर नदी, मौसम नदी जिसको सुदारने के लिए, जिसको सवारने के लिए केंद्रिय मंत्री विभाग से नदी सुधार के लिए 170 कोठी रुपिया मंजूर किया गया था आठ महीना पहले माले गाओ बाइपास रास्ता 100 कोठी मंजूर हुआ आठ महीना पहले माता वो बाला संगोपन रोगना ले 34 कोठी रुप्या मंजुर हुआ 8 महिना पहले 40 गाओ फाटा उडान पुल 40 कोठी रुप्या मंजुर हुआ 8 महिना पहले अब ये सारे कामकाज के बोड 8 महिना पहले शहर भर में लग गए थे आठ महीना पहले नितीन गणगरी जी ने एलान कर दिया था आठ महीना पहले इस काम को मन्जुरी मिल गई थी आठ महीना पहले धूलिया किमदार संग के खासदार ॡॉक्टर सुवाज भामरे ने मालेगाव शहर बीजीपी कारियाले पे सुनी रावा गायकवाट की मौजूदगी में पत्रकार परिशद ली, पत्रकारों को पूरा डाइटा दिया जिसके काखजात और प्रेस नोट अब तक नियो उफचनल के पास भी मौजूद है अगर कोई इसकी जाच करना चाहे, तो वहम से संपर करके उस प्रेस नोट के काखजात भी ले सकता है बताने का मकसद ये है, हम इस शहर की जल्ता को सज दिखाना चाहते है इस शहर की जल्ता को जगाना चाहते है ये नहीं, कब तक जुट बोलकर इस शहर में राज्यती करते रहोंगे कब तक जुट पर इस सहर में सियासत करते रहोंगे धुलिया के खासदार ने सीधा सीधा आइडियो के लिप में कहा कि महाराश्टर की फुकुमत से मिलने वाला फंड तो पहले सीधे से लेकर आ जाओ फिर राज्यों और केंद्र के मंतरियों से फंड लाने की बात करना ये एक बहुत बड़े चैलेंज की बात है कि महाराश्टर की सरकार से जो फंड नहीं ला सकता वो केंद्र की सरकार से फंड लाकर इस शहर का विकास इस सहर का डियूलप कर सकता है क्या ये बात आपको गवारा हो सकती है क्या ये बात आप मान सकते हैं ये फैस्टा इस शहर की जनता को करना होंगा अब मेरा सीधा सवाल इस शहर के मेले, जो एम आई एम के मेले मुफ्ती मुम्मद इसमाईल कास्मी से है, कि अगर आपके पास 165 करोर के कामकास के अगर पेपर है, आपने अगर ये पोसीजर चलाया है, तो आप इस शहर की चंता को वो काखजात दिखाईए, या फिर इस शहर की नुमाइंदगी पर, बहुत बड़ा सवाल है, इस सहर की सियासत पर, इस सहर की राजनिती पर, कि काम करे कोई और, बैनर लगाए कोई होड, पोस्टर चापे कोई होड, पोस्टर आप लगाईए, लेकिन पहले वो काम कीजिए, आप अगबारों में इस त्यारा जपवाईए, लेकिन पहले इस शहर को कुछ दीजिए, यह सवाल है हमारा, मैं लगाँ शहर की तवाम इस सियासी पार्टियों से, मौझूदा बरसर एक्तिदार से, मौझूदा इस शहर के MLA से, और मौझूदा इस सहल के राष्टवादी कॉंगरेस पार्टी के जिलाई स सद्र से, कि आप इसकी सच्चाई इस शहर की अवाम को पत्रकार परिशद लेकर, या पिर इस शहर की जंदा को एकटा करके, जैसे आप जवावी जलसे, जवावी जलसे, इंतिखावी जलसे, चुनावी इंतिखावी जलसे लेते हैं, आप इस तरीके का कोई भी निवेजन करके इस शेयर की आवाम को दिखाई एक सो पैसा करोर रुपे का क्या है वो सच